इस दिवाली आयोध्या नहीं आ सकते तो परिशान ना हो अब आप घर बैठे प्रभू श्री राम और माता सीता के लिए दिया जला सकते हैं पूरा प्रोसेस ओनलाइन है और ये कैसे होगा आइए जानते हैं सबसे पहले आपको गूगल पर दिव्यायोध्या.com नाम की विबसाइट पर जाना होगा होम पेज पर आपको दो आप्शन्स मिलेंगे पहला है राम जोती और दूसरा है सीता शुभा इन दोनों पाकेज में क्या-क्या है चलिए एक एक करके जानते हैं राम जोती पाकेज में आपको घर बैठे आयोध्या का प्रसाद मिलेगा जिसमें रगुपती प्रसादम, इलाईची, गुड, आयोध्या राज, हनुमान गड़ी लड़ू, चंदन और सरायू जल्च शामिल है इस पाकेज के भुकतान के बदले में आपकी नाम से आयोध्या नगरी के दीपोत्सव में प्रभु राम के लिए एक दिया जलाया जाएगा सीता शोभा पाकेज में आपको घर बैठे आयोध्या का प्रसाद मिलेगा लेकिन ये राम जोती पाकेज से थोड़ा अलग है सरेयू जल, चरण पादुका, सुन्दरकांड, भगवान राम की लेमिनेटिट फोटो और खुर्चन पेडा शामिल है इस पाकेज के भुकतान के साथ भी आप आयोध्या नगरी में होने वाले भव्यदी पोत्सव का हिस्सा बन सकते हैं अपने नाम से दिया डोनेट करने के लिए आप राम जोती और सीता शोभा इन दोनों पाकेजस में कोई एक पाकेज खरीच सकते हैं इसके लिए आपको कितने रुपयों का भुकतान करना होगा चलिए अब ये जान लेते हैं आपको राम जोती पाकेज के लिए ग्यारा सो और सीता शोभा के लिए एक किस्सो रुपय का भुकतान करना होगा ये यूपी टूरिसम की वेबसाइट है यानि एकदम सेफ और विश्वास निया है लेकिन ध्यान रखें आप 30 अक्टूबर से पहले इस प्रोसस में अपलाए कर सकते हैं अगर आप राम जोती या सीता शोभा इन दोलों पाकेज़ को खरीदना चाहते हैं तो इसके लिए क्या स्टेप्स होंगे चलिए अब ये जान लेते हैं सबसे पहले आपको दिवयायोध्या.com पर जाना होगा होम पेज पर आपको डोनेट दिया एन रिसीफ प्रसादम सेक्शन दिखेगा यहां राम जोती या सीता शोभा पाकेज के नीचे दिये गए बुक नाव बटन पर क्लिक करें अब एक नई स्क्रीन खुलेगी यहां अपना फोन नंबर रेजिस्टर करवाएं अब OTP के जरीए वेरिफिकेशन प्रोसेस को पूरा करें अब एक नया पेज खुलेगा यहां बने बॉक्स में अपना नाम, इमेल आइडी, एड्रेस और लोकेशन जैसी जानकारी भरें अब आप क्रेडिट या डेबिट कार्ट, नेट बैंकिंग या UPI के जरीए ओन्लाइन पेइमेंट कर सकते हैं और इस प्रोसेस को कम्प्लीट कर सकते हैं है ना ये प्रोसेस एकदम इजी, तो अब घर बैठे, आयोध्या में होने वाले भव्यदी पोटसफ का हिस्सा बनना ना भूलें आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए देखते रही लोकलिटी